में हम बात करेंगे what is the implementation of autistic behavior का क्या applications natural selection को कैसे ये favor करता है तो इसके बारे हम चार्चा करेंगे तो एक ग्यानिक ते Hamilton Hamilton ना ने सबसे पहले बताया था कि कैसे ये work करता रहता है Hamilton सामने बताया कि autistic behavior कैसे natural selection को favor करता है उन्होंने कुछ के लिए एक formula दिया था उसको हमें remember करना है उससे स्यतायार में लगाता है कि उससे नाता आता है जब हम बात करते है Hamilton rule की थे Hamilton rule क्या करता है Hamilton प्रपोस्ट थैट एट एनल्टेस्टिक जीन वी फेवर बाई दे नेचरल सेलेक्शन में आर भी इस greater than C तो बहुत ही important relationship है Hamilton rule ने हमेसा इसी के बारे में बताया था और Hamilton rule में क्या करता है आर भी इस greater than C इसका मतलब कहने का क्या मतलब है आर यहां पर पहले हम कोई जाना कि क्या किसको denote करते हैं तो आर क्या यहां पर है आर आर है coefficient of relatedness of the donor to the recipient मतलब कि donor जो अपनी life को त्याग करके दूसरी life को protect कर रहा है जो जो life को त्याग कर रहा है जो पहला monkey था दूसरी monkey बीच में कैसा relationship है कहीं वो उसका भाई तो नहीं था उसका पुतर तो नहीं था उनके grandfather तो नहीं थे इस तरह से डोनर और recipient के बीच में कैसा relationship है इसको जानने के लिए जो टर्म हमिल्टन साहब ने दिया था उसके कहते हैं coefficient of relatedness तो आर यहां पर क्या करता है आर इस coefficient of relatedness of the donor to the recipient के बीच में जो लाइब देता है जो लाइब जिसकी लाइब प्रूटक करता है उनके बीच में कैसा relationship है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए काते हैं इसका मतलब कितना benefit जो डोनर है कितना benefit recipient को दे। यहां वहीं मतलब डोनर ने कितना कॉस्ट किया है कितना life में त्याक किया है अपने relatives को बचाने के लिए तो just see for the cost incurred by the cost incurred by the donor तो एक relationship हमको मिलती है यहाँ पर rb is greater than rb is greater than c यहाँ पर एक relationship हमको मिलती है rb is greater than c जब rb is greater than c हैंगे तो इसको अगर हम तो चेंज करेंगे तो हम बाएंगे जब rb को हम दो r को इधर करेंगे तो c by b होता है तो हमेशा इध्यार रखना है कि जो relatedness है वो हमेशा ज्यादा होती है c by b यहाँ पर हमको थोड़ी सी इन बातों को ध्यार रखना है और किसके लिए कितना लाइफ यह त्यार कर सकता है का मतलब कि मंकी ने जो अपने लाइफ डेडिकेट किया है क्या सब के लिए बराबर है नेचर में यह बात हमें बहुत ध्यां से समझने की जरुवत है कि जब भी कोई ब्यक्ति अपनी लाइफ को त्यार करता दूसरी क लाइब को बचाने के लिए तो क्या वो सब के लिए बरावर होता है अपने दादा जी के लिए अपने पिता जी के लिए अपने पुत्र के लिए अपने नेफियों के लिए अपने इस्टे ब्रदर के लिए तो अगर हमने जब हमेल्टन साहब ने इस बात की स्टडी किया तो जाई से हमने जभी हमिल्टन साफने स्टीडी किया तो different type up का relationship हमको मिला हुआ है जैसे हम देखते यहां पर है जैने को relationship और कैसी दिखती है जैने relationship की बात करती है तो यहां पे देखे father father जो donor होता उसको father's के relationship को देखे तो वहां पर क्या रता यह बड़ा दो पचास परसेंग जितना अपने मदर फादर से आप इस प्रिंग रिलेस्टा उसको भी आप इस्पुरिंग की बात करें तो आप इस्पुरिंग में भी 0.5 होता है यहां इंपोटेंट है स dew का जाता है वहां पर 7.5 हाती है निए बड़ा है करते की इसको थोला से डिखा जातों वहां पर genetic relatedness थोड़ी सी कम रहते हूं किते होती है 0.25 यह पचीस परसेंट होती है वहाँ पे हने स्वारी जह हाफ sibling की बात करते हैं तो हाफ sibling में step brother की बात करते हैं तो वहाँ पे किते होती है 0.25 होती है यह नहीं 25 परसेंट एक बड़ा चार तो यहाँ पे देखेंगे mother father के compare में आफ स्परिंग की compare में इस हाफ जो sibling होता है नहीं step brother होता है उसमें थोड़ा सा genetic relatedness क्या होती है से कम हो रही है वहीं और आगे हम बढ़ते हैं तो आप देखते हैं नेफ्यू निस नेफ्यू अंकल आंट ग्रैंट फादर ग्रैंड चिल्डेन इनमें जेन्टिक रिलेशन की बात करते हैं तो यहाँ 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 को दिखता है है नहीं 12.5% होता रहता है इस तर्से हम देखेंगे तो अगर हम genetic, की बात करें तो सबसे आद ब्रीशन को कहा दिखती है आप में ततर में दिखती है अधी पीता पूत्ट न में दिखती है वाइब के बीच में दिखती है और इसके बाद हम को कहा यानिक के बीच में देखती है यानि सिस्टर और ब्रिदर के बीच यहां पर 0.5 परसे इन 50% करेक्टर से होती है बहुत ज्यादा जेन्टिक रिलेशन हैं कि वहाँ पे लाइफ को ज्यादा कास्ट कर सकता है इनको बचाने के लिए वहीं सबसे कम बचाने के लिए लाइफ कास जो हम को रखनी होगी तो थोड़ा साम को यहां पर remember करने बाएगा इन relationship को कि father के साथ 0.5 होता है mother के साथ 0.5 होता है आप spring के साथ देखेंगे 0.5 रखता सीब्लिंग mother sister के बीद में भी देखते हैं फोड़ा साथ देहा रखेंगा half sibling step brother step brother के बीच में क्या होता है 0.25 होता है और साथ से कम जो होता है 0.125 जो होता करजिन के अंदर तो इनको थोड़ा सा प्रिमेंबर किये रहेंगे ताकि आपके एक्जाम में क्योशन इजली साल हो एक पॉइंट और यहां बहुत इंपोर्टेंट मैं थोड़ा साब को बताने का प्रयास करूंगा कि है जैसे कि बीच में दिखा गया तो यह 0.5 का रिलेशन होता है मदर फादर के बीच में आप स्पिरिंग के बीच में होता है लेकिन जब हानी बी की स्टड़ी किया गया तो वहां पे कंडिशन थोड़ी से चेंज होती हो है पलो डिपलायट कंडिशन होता है तो वहां पे दो करता है तो यहां पर 0.75 का रिखना रहेंगा रहेंगा अग्छेंगे कि जुन 2015 में किसी सायर पर हमें लिटर रूल से और आया हुँगा इस क्योंको को कर यहां पर तोड़ी से अगर आप ध्याहन से पड़ें ब्रदर एंड बिहां देश्यम फादर बट डिफरेंड मदर ब्रदर A and B है तरह सेम फादर बर्दर, डिफरेंट बर्दर, डिफरेंट मदर होता है, फिर कह रहा है कि बी वांट एटु हल्प यू, बी चाहता है, एँग्सकी बात करी, यहांपे देखिए एँग्सकी बात करता है, यहां पर देखिए हाफ सिबलिंग की बात करता है, यहांपे हमको अलड़ी पता चल लगी कितनी हो जाएगी, वे अमें द्हार रखना इस बात को रहेगा, तो नुमेरिकल में रिमेंबर किया रहेंगे half sibling का genetic relatedness कितना होती है फिर यहां पर कहता क्या है कि help करना चाहता है which involve both benefits जो जिससे वो benefit की बात करता है and cost की बात करता है if a incurs a cost of 30 darwinian fitness यहां पर इस point को में ध्यारखना है कि a incur कर रहा है cost of cost वाला यह cost 30 darwinian यह हमें एक value हम मिल गई C की value कितनी वह unit को कर रहा 30 30 darwinian fitness unit को introduce कर रहा है तो हमें C की value 30 मिल गई and fitness कर रहा है and unit in that act under what condition should we help be but not kiss condition अब यहां को संब इंपोर्टेंट यह हो जा रहा है कि in that act under what condition should he help B मतलब कैसे A B की help करेगा है जब वो दो चीज़े हमको मिल गई एक तो यहां पर हमें क्या निकल के आता है पहली बात यह ध्यान रख लेना है कि यहां से A और B के आता same father है और A और B के different mother है तो इनके बीच का जो relationship हो half sibling है और half sibling या step brother और half sibling और step brother की जो R की value होती है जो genetic relatedness की value होती हो वो कितना 0.25 वो कितनी है 0.25 वो 0.25 होता है और आपको यह भी पता है कास्ट कितना दिया हुआ है cost A दिया है 30 है हमको किस की value इंकालना है benefit की इंकालना है तो जैसा कि हम formula जानते है R is greater than C जैसा कि हम जानते है क्या होता R is greater than C होता है तो R की value कितना है 0.25 half sibling के लिए और B की value हमें नहीं पता है और cost की value कितना दिया हुई है 120 हो जाएगा आप इस तरह से दिखेंगे 20 greater than 120 एनि benefit 120 से ज्यादा होना चाहिए benefit 120 से क्या होने चाहिए ज्यादा होना चाहिए तो अब आप आप अबात करेंगे तो कहता है कि A B के help तब करेगा जब benefit कितनी होने चाहिए 120 से ज्यादा करता है इसका मतब़ करता क्या है कि cost 30 unit की लगाता है और benefit कितनी हो रही है 120 का तब ही हमिल्टर रूं को follow करेगा तब ही होगा आपको पहले सेमिनाल ने बता रखा है कि जब कास्ट कम लगे बेनफिट ज्यादा होगा तब ही हमिल्टर रूल फालो होगा तब ही हमिल्टर रूल फालो होगा इस तरह से आप देखेंगे तो यहां पर इस क्योस्टन में देखें कि चार आपस्टन दिया हुआ है only if a b की help तब करेगा जब बेनफिट more than 13 होगा दूसरा आपस्टन करता है कि a b कि तब ही करेगा जब यह एंफिट से ज्यादा होगा तेसरा काता है उत्ताभक हेल्प करेगा जब 20 surfing